हमारे यूट्यूब चैनल फिल्मो टीविया पर आपका स्वागत है इस शो की कहानी की शुरुआत होती है नो साल की लड़की अवनी आईशा से जो की अपनी मा आईशा हैदर के साथ रहती थी अपनी के पिता आशीश महता एक फेमस फिल्मेकर होते हैं जो अपनी बेटी से छुपकर मिलते हैं क्योंकि उनकी मा दयावन्ती को आईशा पसंद नहीं होती जो आईशा एक बेटे अमन को जनम देती है तब दयावन्ती उसे मार कर अपने पोते को अनमोल बना कर साथ रख लेती है और सारा इल्जाम बिचारी अपनी पर डाल देती है और आशीश भी अपनी मा पर ही यकीन करता है अपनी को जेल से नीला बाहर निकालती है और अनन्या बना कर उसकी परवरिश भी करती है बड़े होने पर अपनी की मुलाकात नील से होती है और नीला के मरने के बाद वही उसका ख्याल रखता है और दोनों एक दूसरे से पियार भी करने लगते हैं उनकी लाइफ में फिर भी बहुत से उतार चड़ावाते हैं और लास्ट में दोनों फिर से मिल जाते हैं। नील के रोल में थे जयन इमाम, अवनी के रोल में थी अदिती राठोर, नीला के रोल में थी सैनतानी घोश और आयusha के रोल में थी बरखा सेन गुपता ये शो व्यूर्स को खूब पसंद आया लेकिन कुछ समय के बाद व्यूर्स का इंट्रस्ट शो में कम होने लगा और टी आरपी गिरने लगी और लो टी आरपी के चलते शो को आफिर कर दिया गया इस शो के सभी अपिसोड स्टार इंडिया की ओनलाइन स्ट्रीमिंग अप होच स्टार पर अवेलिबल है और ऐसे ही एक्साइटिंग वीडियो देखने के लिए फिल्म और टीविया को सब्सक्राइब करना ना भूलें